Hello friends, welcome to GKMCQ. कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे और स्वस्थ होंगे। आप सभी के लिए आज मैं Rrb alp technician previous year जो all gk series है इसकी क्लास दूसरी लेकर आया हूं और टोटल 50 क्वेश्चन मैं आप सभी को कराऊंगा। आप लोग के Platform की इस बुक से मैं क्वेश्चंस करा रहा हूं। यदि आप लोग को यह बुक परचेज करना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आप लोग जाके परचेज कर सकते हैं। बुक काफ़ी अच्छी और हेल्पफुल है। Platform में मैंने ntpc के सारे 1700 क्वेश्चन जो है 1784 क्वेश्चन जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन थे सारे करा चुका हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। प्लेलिस्ट का नाम है Platform general knowledge series, जाके चेकआउट कर सकते हैं, काफ़ी हेल्पफुल है। और Platform की जनरल साइंस सीरीज भी चेकआउट कर सकते हैं, जिसमें मैंने Platform की फिजिक्स, Platform की केमिस्ट्री और Platform की बायोलॉजी कंप्लीट कराई है। वो भी काफ़ी हेल्पफुल सीरीज है, आप लोग जाके चेकआउट कर सकते हैं, आप लोग के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। जो भी ntpc और ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल है। जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए दोस्तों, और वीडियो को लाइक कर दीजिए और जहां भी शेयर करने का मौका मिलता है शेयर कर दीजिए। हमेशा खास अपडेट आप लोगों के लिए लाता हूं, तो आप लोग लाइक करके थोड़ा सा अपना हौसला और सपोर्ट बढ़ाइए। चलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, काफ़ी वीडियो हेल्पफुल है और काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन इसमें दिए गए हैं जो कि मैं आप लोग को करा रहा हूँ। सभी के लिए जरूरी है Rrb alp technician, जो भी रेलवे की किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ASM, LP technician, group D किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ntpc किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल सीरीज और काफ़ी उपयोगी सीरीज है। ntpc के सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुके हैं, आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करके जरूर उस सीरीज को देख लीजिए, काफ़ी वो आप लोग के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। चलिए हम लोग अब क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। भारत की विदेशी खुफिया सेवा रिसर्च और एनालिसिस विंग रॉ के वर्तमान निदेशक कौन है? तो पहले ऑप्शन में है किरण बेदी, दूसरे ऑप्शन में है अनिल कुमार धमसेना, तीसरे ऑप्शन में है आप लोग को दिनेश्वर शर्मा और चौथे ऑप्शन में अजीत डोभाल। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का B number option Anil Kumar Damsena. ठीक है, तो बी नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। स्वाद का पता लगाने के लिए अभिग्राहक को क्या कहते हैं? संवेदिक अभिग्राहक, रासायनिक अभिग्राहक, घ्राण अभिग्राहक या रसवेदी अभिग्राहक। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का डी नंबर ऑप्शन रसवेदी अभिग्राहक इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। स्वाद का पता लगाने के लिए अभिग्राहक को रसवेदी अभिग्राहक कहते हैं। जीभ गुहा के फर्श पर स्थित एक छोट एक मोटी एवं मांसल रचना होती है। जीभ के ऊपरी सतह पर कई छोटे छोटे अंकुर होते हैं जिन्हें स्वाद कलियां कहते हैं और स्वाद कलियां से मनुष्य को विभिन्न स्वाद का ज्ञान होता है। जीभ के अग्रभाग से मीठे स्वाद और पश्चात भाग के कड़वे स्वाद का ज्ञान होता है। जीभ के बगल से खट्टे स्वाद का आभास होता है और जीभ अपनी गति के द्वारा भोजन को निगलने में मदद करता है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं।
सार्वभौमिक गुरुत्वाकर्षण कांस्टेंट जी का जी के मूल्य की खोज किसके द्वारा की गई? पहला ऑप्शन है हेनरी कैवेंडिश, दूसरा ऑप्शन है एंटोनी एल लेवोजियर, तीसरा ऑप्शन है आइजैक न्यूटन और चौथा ऑप्शन है जॉन डाल्टन। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का A number option Henry Cavendish. Henry Cavendish इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। सार्वभौमिक गुरुत्वाकर्षण कांस्टेंट जी के मूल्य खोज हेनरी कैवेंडिश द्वारा की गई। सार्वभौमिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक जी द्वारा सूचित किया जाता है और जी का मान six point six seven into ten to power minus eleven newton metre square पर के जी स्क्वायर होता है। न्यूटन को गुरुत्वाकर्षण नियम के अनुसार ब्रह्मांड में किन्हीं दो पिंडों के मध्य कार्य करने वाला आकर्षण बल उनके दरमियान के गुणनफल के समानुपाती तथा उनके मध्य की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। 45 डिग्री अक्षांश तथा समुद्र तल पर जी का प्रमाणिक मान 9.8 सेंटीमीटर स्क्वायर होता है। जी का न्यूनतम मान भूमध्य रेखा पर होता है। जी का अधिकतम मान, जी का मान अधिकतम ध्रुवों पर होता है। न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण नियम का वर्तमान प्रारूप सी बी बोयोडा ने दिया। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक अम्ल का गुण नहीं है? अम्ल का स्वाद खट्टा होता है, अम्ल का स्वाद कड़वा होता है, अम्ल क्षार के साथ मिलकर लवण बनाता है, अम्ल नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का बी नंबर ऑप्शन, अम्ल का स्वाद कड़वा होता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अम्ल का स्वाद कड़वा होता है, अम्ल का गुण नहीं है। अम्ल वे यौगिक पदार्थ हैं जिसमें एक या एक से अधिक विस्थापनशील हाइड्रोजन परमाणु विद्यमान हो तथा उनमें अंशतः या पूर्णतः धातुओं या धातुओं या धातुओं के सदृश आचरण करने वाले मूलकों द्वारा विस्थापित करने पर लवण का निर्माण होता हो, जो क्षारक या क्षार से अभिक्रिया कर लवण एवं जल बनाते हो, जिसके जलीय घोल नीले नीले लिटमस पत्र को लाल करते हो तथा जो स्वाद में खट्टे हो। अम्ल मिथाइल ऑरेंज को जो लाल कर देता है और अच्छे अब एवं प्रबल अम्ल विद्युत के सुचालक होते हैं और भस्म स्वाद में तीखा या कड़वा होता है। चलिए मैं आप लोग को अम्ल का स्वाद बताता हूँ। इस क्वेश्चन में जो आंसर दिया हुआ है गलत है। अम्ल का स्वाद जो होता है वो खट्टा होता है, ठीक है। तो ए नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा और भस्म का स्वाद जो होता है वो आप लोग को कड़वा होता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़कर हम लोग अगले क्वेश्चन को करते हैं। निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में सार्वजनिक उपलब्धि के लिए भारत सरकार द्वारा अर्जुन पुरस्कार दिए जाते हैं? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा जो पहले ऑप्शन में है साहित्य, दूसरे ऑप्शन में है गरीबी उन्मूलन, तीसरे ऑप्शन में है खेल और चौथे ऑप्शन में अर्थशास्त्र। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हम लोग का सी नंबर ऑप्शन होगा खेल। खेल में जो है अर्जुन पुरस्कार की उपलब्धि दी जाती है और खेल सार्वजनिक उपलब्धि के लिए भारत सरकार द्वारा अर्जुन पुरस्कार दिए जाते हैं। खेल क्षेत्र में अर्जुन पुरस्कार उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी से दिया जाता है। द्रोणाचार्य पुरस्कार परीक्षण के क्षेत्र में उन्नीस सौ पचासी ईस्वी से दिया जाता है खेल में। और भारत का खेल क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। डैश की प्रक्रिया में लोहे को जस्ता की एक कोटिंग द्वारा संरक्षित किया जाता है। चिकनाई, मिश्र धातुकरण, ग्लोबोनाइजेशन या एनोडाइजिंग। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का सी नंबर ऑप्शन, ग्लोबोनाइजेशन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। गल्वोनाइजेशन की प्रक्रिया में लोहे को जस्ता की एक कोटिंग द्वारा संरक्षित किया जाता है। लोहे में जंग फेरोस्पोरिक ऑक्साइड पदार्थ है और यह भूरी परत के रूप में लोहे पर जम जाती है। लोहे में जंग लगना रासायनिक परिवर्तन है। लोहे पर जंग लगने से वजन बढ़ जाता है। पेंट करके तेल लगाकर, ग्रीज लगाकर, यस यशद लेपन, क्रोमियम लेपन और एनोडीकरण या मिश्र धातु बनाकर लोहे की जंग लगने से बचाया जा सकता है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। ऊपर उठाए गए हथौड़े के पास क्या होता है? गतिज ऊर्जा, यांत्रिक ऊर्जा, मांसपेशीय ऊर्जा या स्थितिज ऊर्जा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का डी नंबर ऑप्शन, स्थितिज ऊर्जा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। ऊपर उठाए गए हथौड़े के पास स्थितिज ऊर्जा होते हैं। किसी वस्तु में उसकी अवस्था या स्थिति के कारण कार्य करने की क्षमता को स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। किसी वस्तु में कार्य करने की क्षमता को उस वस्तु की ऊर्जा कहते हैं। ऊर्जा एक अदिश राशि है। घड़ी की चाबी में संचित ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा का उदाहरण। संवेग दो गुना करके करने पर गतिज ऊर्जा चार गुनी हो जाएगी। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। नोबेल पुरस्कार जीतने वाले एकमात्र भारतीय अर्थशास्त्री कौन है? अविनाश दीक्षित, अमित मिश्रा, अमर्त्य सेन, अभिजीत बनर्जी। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का सी नंबर ऑप्शन, अमर्त्य सेन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। नोबेल पुरस्कार जीतने वाले एकमात्र भारतीय विकल्पों में अमर्त्य सेन है। अमर्त्य सेन को उन्नीस सौ अंठानवे में अर्थशास्त्र में नोबेल अवार्ड दिया गया। अमर्त्य सेन को कल्याणकारी कार्यों के लिए नोबेल अवार्ड दिया गया। अमर्त्य सेन का संबंध अंतर्राष्ट्रीय नालंदा विश्वविद्यालय से भी है और अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी देन की घोषणा की गई तथा सर्वप्रथम उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में दिया गया। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। जब हम, जब हम आवधिक तालिका के समूह में नीचे जाते हैं तो क्या होता है? सेल की संख्या घट जाती है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन कम हो जाते हैं, सेल की संख्या बढ़ जाती है, परमाणविक आकार कम हो जाता है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का सी नंबर ऑप्शन, सेल की संख्या बढ़ जाती है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। जब हम आप आवधिक तालिका के समूह में नीचे जाते हैं तो सेल की संख्या बढ़ जाती है। पाउली का अपवर्जन नियम के अनुसार एक दिए गए परमाणु में किन्हीं दो इलेक्ट्रॉन के लिए चार क्वांटम संख्याओं का मा, का मान समान नहीं हो सकता। हुक या अधिकतम बहुलता का नियम के अनुसार इलेक्ट्रॉन तब तक युग्मित नहीं होते जब तक कि रिक्त होल कक्षा प्राप्त हो। हाइजेनबर्ग को अनिश्चितता सिद्धांत किसी कण की स्थिति और वेग का एक साथ यथार्थ निर्धारण असंभव है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। मानव नरों में मूत्र और वीर्य के प्रभाव के लिए एक ही अनाग जिसे डैश कहते हैं। तो पहले ऑप्शन में है डिंब वाहिनी, दूसरा ऑप्शन में है मूत्र वाहिनी, तीसरे ऑप्शन में है मूत्र मार्ग और चौथे ऑप्शन में है शुक्रवाहिका। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा मूत्र मार्ग, जो कि हम लोग के सी नंबर ऑप्शन में है। सी नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर है।
मानव नरों में मूत्र और वीर्य के प्रभाव के लिए एक ही मार्ग पैसेज है जिसे मूत्र मार्ग कहते हैं। तो पुरस्थ यानी प्रोस्टेट यह मूत्र मार्ग से मूत्राशय तक समृद्ध है और इसका आकार गोल सुपारी जैसा है। दोनों पर दोनों पुरस्थ ग्रंथियां ग्रंथियों संयुक्त होकर एक समान पुरस्थ का निर्माण करती है। इसमें लगभग दो दर्जन नालिकाएं होती है जो मूत्र मार्ग में खिलती है। पुरस्था द्रव शुक्राशय द्रव के साथ मिलकर मूत्र मार्ग में पहुंचता है। शुक्रवाहिनी अधिवृषण को शुक्राशय से जोड़ती है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। दांतों में सड़न शुरू हो जाती है जब मुंह का पीएच डैश से कम हो जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, पहले ऑप्शन में है पाँच पॉइंट सात, दूसरे ऑप्शन में है पाँच पॉइंट पाँच, तीसरे ऑप्शन में है पाँच पॉइंट छः और चौथे ऑप्शन में है पाँच पॉइंट चार। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का बी नंबर ऑप्शन पाँच पॉइंट पाँच इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। दांतों में सड़न शुरू हो जाती है जब मुंह का पीएच 5.5 से कम होता है। दांतों का इनामेल कैल्शियम फॉस्फेट का बना होता है जो कठोर भाग होता है। यह जल में नहीं घुलता है, लेकिन मुंह की पीएच का मान 5.5 से कम होने पर संरक्षित हो जाता है और हमारा शरीर 7 पॉइंट से 7.8 पीएच परास के बीच कार्य करता है। जीवित प्राणी केवल संकीर्ण पीएच परास में ही जीवित रह सकते हैं। वर्षा के जल की पीएच का मान जब 5.6 से कम हो जाती है तो वो अम्लीय वर्षा कहलाती है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अमेरिकन ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन की टीवी कार्यक्रम क्वांटिको में कौन सी प्रसिद्ध भारतीय अभिनेत्री के अभिनय किया है? इस क्वेश्चन का जो पहला, इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन है वो है पहले ऑप्शन आलिया भट्ट, दूसरा ऑप्शन दीपिका पादुकोण, तीसरा ऑप्शन प्रियंका चोपड़ा और चौथा ऑप्शन मलाइका अरोड़ा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का सी नंबर ऑप्शन प्रियंका चोपड़ा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक एमोफोटेरिक ऑक्साइड है? पहले ऑप्शन में है एल्युमिनियम ऑक्साइड, दूसरे ऑप्शन में है आयरन ऑक्साइड, तीसरे ऑप्शन में है आपको मैग्नीशियम ऑक्साइड और चौथे ऑप्शन में है कार्बन डाइऑक्साइड। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हम लोग का A number option aluminium oxide. चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। एल्युमिनियम ऑक्साइड एक एमोफोटेरिक ऑक्साइड है, वह यौगिक जो अणु या आयन जो अम्ल और क्षार को क्षार दोनों की भांति व्यवहार करता है। कुछ प्रमुख उदाहरण जैसे zinc oxide Z N O, lead oxide P B O, aluminium oxide A L two O three, stannous oxide S N O two, aluminium hydroxide A L O H three, beryllium hydroxide आदि। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। एक प्रतिरोधक में से विद्युत धारा आई प्रभावित होती है। एक स्रोत प्रतिरोध प्रतिरोध में भी का विभवांतर बनाए रखता है, समय टी में स्रोत द्वारा आपूर्ति की गई ऊर्जा की मात्रा होती है। पहला है V I T square, V I, V I T, V I प्रति टी। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा, मैं आप लोग को बताता हूँ, हम लोग का C number option V I T. तो चलिए ये वोल्ट, धारा और टाइम। चलिए तो एक प्रतिरोधक में जब विद्युत धारा आई प्रवाहित होती है तब स्रोत जो होता है प्रतिरोधक भी से विभवांतर बनता है, तब समय टी से स्रोत द्वारा आपूर्ति की गई ऊर्जा की मात्रा वी आई टी होती है और प्रतिरोधक आर बराबर वी आई होता है, जहाँ भी विभवांतर और आई धारा है। और विशिष्ट प्रतिरोध आ, किसी चालक का प्रतिरोध किसी उसके लंबाई के समानुपाती होता है और उसके अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल का व्युत्क्रमानुपाती होता है। आधार बराबर होता है आपको आर आर व्युत्क्रमानुपाती एल बाय ए, जहाँ एल जो है चालक की लंबाई है। ए बराबर होता है आपको चालक के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, आर बराबर होता है चालक का प्रतिरोध है, आर जो है आपको रो एल ए दिया हुआ है, जहाँ रो एक निर्यातक है और इसे चालक का विशिष्ट प्रतिरोध कहते हैं। ये जो लिखा हुआ है बहुत सारे बच्चे इसे नहीं पहचानते होंगे, ये रो है, रो लिखा हुआ है, रो बरा आर बराबर प्रतिरोध बराबर rho into L by A होता है, rho into L by A होता है, प्रतिरोध बराबर रेसिस्टेंस बराबर जो है यह फॉर्मूला होता है। इसका मान चालक पदार्थ की प्रकृति और उसके ताप पर निर्भर करता है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और आगे क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। प्रारंभिक भारतीय दार्शनिक के अनुसार प्रत्येक वस्तु डैश मूल तत्वों से बनी होती है, दो, चार, तीन, पाँच। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा पांच, जो कि हम लोग के डी नंबर ऑप्शन में है। डी नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। प्रारंभिक भारतीय दार्शनिक के अनुसार प्रत्येक वस्तु पांच मूल तत्वों से बनी होती है। प्राचीन दर्शन के अनुसार आग, जल, वायु, क्षितिज और गगन से बना है। भारतीय साहित्य में इन तत्वों को पंच तत्व कहते हैं। जैन धर्म के अनुसार दृष्टि का सृजन छह तत्व से हुआ है, जो है जीव, अजीव, धर्म, अधर्म, काल और आकाश। प्राचीन भारत में छह दर्शन है। भारत का सबसे प्राचीन दर्शन न्याय दर्शन है, जिसके प्रतिपादक गौतम मुनि है। और चार्वाक दर्शन को भारत में दर्शन में स्थान नहीं दिया जाता है क्योंकि यह भौतिकवादी दर्शन है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। उत्तक क्या होता है? पहले ऑप्शन में दिया है वे कोशिकाएं जो मूल रूप से समान होती है परंतु दिखने और कार्य में भिन्न होती है। दूसरे ऑप्शन में दिया है वे कोशिकाएं जो मूल रूप से भिन्न होती है परंतु दिखने और कार्य करने में समान होती है। वे कोशिकाएं जो मूल रूप से दिखने और कार्य करने में भिन्न होती है, वे कोशिकाएं जो मूल रूप से दिखने में और कार्य करने के कार्य करने में समान होती है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का डी नंबर ऑप्शन।
वे कोशिकाएं जो मूल रूप से दिखने में, दिखने में और कार्य करने में समान होती है। तो डी नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और आगे के पॉइंट को डिस्कस करते हैं। उत्तक वे कोशिकाएं जो मूल रूप से दिखने में और कार्य करने में समान होती है। उत्तक का अध्ययन हिस्टोलॉजी में किया जाता है। उत्तक एक समान अथवा आपस में आपस में मिलती जुलती सेलों का ऐसा समूह है जिसकी सेलों द्वारा समान कार्य करती है तथा उसकी उत्पत्ति भी समान सेलों से होती है। विभिन्न प्रकार के उत्तक मिलकर एक सुव्यवस्थित अंग का निर्माण करते हैं। जंतु उत्तक अधिकांश बहुकोशिकीय जंतुओं में चार प्रकार के ऊतक पाए जाते हैं: उपकला, संयोजी ऊतक, पेशी ऊतक और तंत्रिका ऊतक। ऊतक शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम बिंचट ने किया। कोशिकाओं में ऊतक और ऊतकों से अंग का निर्माण होता है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और आगे के क्वेश्चन को करते हैं। बंगाल का पहला विभाजन वर्ष डैश में हुआ, 1906 ईस्वी जो है 1903 ईस्वी और 1904 ईस्वी या 1905 ईस्वी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा 1905 ईस्वी, जो कि हम लोग के डी नंबर ऑप्शन में है। तो डी नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। बंगाल का पहला विभाजन वर्ष 1905 ईस्वी में हुआ था। 19 जुलाई 1905 ईस्वी में लॉर्ड कर्जन ने विभाजन की घोषणा शिमला में किया गया। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। एक प्रकार के अलैंगिक प्रजनन को पहचाने, इसमें जड़, तने और पत्तियों जैसे पौधे के कुछ हिस्सों के माध्यम से प्रजनन शामिल है। मुकुलन, वनस्पति प्रजनन, विखंडन या अणुओं का विभाजन। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का बी नंबर ऑप्शन, वनस्पतिक प्रजनन। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। एक प्रकार के अलैंगिक प्रजनन को वनस्पतिक प्रजनन जड़, तने और पत्तियों जैसे पौधे के कुछ हिस्सों के माध्यम से प्रजनन शामिल है। अनावृत बीजी और आवृत बीजी पादपों में मुख्यतः लैंगिक जनन होता है। नर युग्मक तथा अंड कोशिका के संयोजन से युग्मनज बनता है, इसे ही लैंगिक जनन कहा जाता है। त्रिसंयोजन के फलस्वरूप त्रिगुणित भू भ्रूण पोषण भ्रूणपोष बनता है। जीवाणुओं में अलैंगिक जनन द्विविभाजन द्वारा कोनिडिया द्वारा एवं अंतर्बीजाणु द्वारा होता है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। किसी भारत किस भारतीय लेखक ने थिंग्स टू लीव बिहाइंड पुस्तक में कमाऊ की पारियों में जीवन का वर्णन किया? पहले ऑप्शन में शशि थरूर, दूसरे ऑप्शन में अनुज ईरानी, तीसरे ऑप्शन में नमिता गोखले और चौथे ऑप्शन में विक्रम सेठ। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का C number option Namita Gokhale. चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। यदि कंडक्टर का प्रतिरोध दोगुना हो जाता है तो विद्युत धारा आधी हो जाती है, यह किसका यह किस कारण होता है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, पहले ऑप्शन में दिया है ए बराबर आई बराबर जो है वी माइनस आर, बी बराबर दिया है आई बराबर we by are, तीसरे ऑप्शन में सी बराबर दिया है आई बराबर V by R into N, चौथे ऑप्शन में आई बराबर we are दिया है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आई बराबर we are, जो कि हम लोग के बी नंबर ऑप्शन में है। बी नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। यदि कंडक्टर का प्रतिरोध दोगुना हो जाता है तो विद्युत धारा आधी हो जाती है। यह जो है आई बराबर we are के कारण होता है और आर बराबर V Y V Y I है। आर जहाँ आर प्रतिरोध है, वी विभवांतर है और आई धारा है। तो किसी चालक का प्रतिरोध बढ़ने से प्रतिरोध बढ़ता है, ताप बढ़ने से चालक का प्रतिरोध बढ़ता है। किसी चालक का प्रतिरोध उसके पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। भारत के किस उत्तर पूर्वी राज्य ने 2022 में उनचालीसवें राष्ट्रीय खेलों की मेजबानी की जिम्मेदारी ली है? मेघालय, मिजोरम, मणिपुर, त्रिपुरा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का ए नंबर ऑप्शन, मेघालय इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। ईसाई धर्म में सबसे प्रसिद्ध चर्चों में से एक सेंट पीटर्स बेसिलिका किस शहर में स्थित है? मैड्रिड, लिस्बन, पीसा या वेटिकन? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का ए नंबर ऑप्शन, मैड्रिड इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। ईसाई धर्म में सबसे प्रसिद्ध चर्चों में एक सेंट पीटर्स बेसिलिका मैड्रिड शहर में स्थित है। ईसा मसीह का जन्म मैथलेहम में हुआ था और स्पेन की राजधानी मैड्रिड है। ईसाई धर्म का भारत में प्रथम प्रवेश लगभग 40 एडी में ईसा मसीह के शिष्य संत थॉमस के द्वारा किया गया, जो पहलवे राज गोंड फनीज के दरबार में आए थे, जिनका मुल्लपुर में हत्या कर दिया गया। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। डैश एक मुस्लिम संत थे जो उस जगह पर रहते थे जहां फतेहपुर सीकरी का निर्माण किया गया था। निसा नसीरुद्दीन चिराग देहलवी, निजामुद्दीन औलिया, बाबा फखरुद्दीन, शेख सलीम चिश्ती। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का D number option, Sheikh Salim Salim Chishti. चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। शेख सलीम चिश्ती एक मुस्लिम संत थे जो उस जगह पर रहते थे जहां फतेहपुर सीकरी का निर्माण किया गया था। शेख सलीम चिश्ती सूफी संत थे। शेख सलीम चिश्ती अकबर के आध्यात्मिक गुरु थे। उनके आशीर्वाद से अकबर का पुत्र को पुत्र जन्म लिया। अगस्त उन्नीस पंद्रह सौ उनसठ ईस्वी अकबर के बड़े पुत्र का जन्म हुआ। शेख सलीम चिश्ती के नाम पर अपने बड़े पुत्र का नाम अकबर ने सलीम रखा। अकबर ने शेख सलीम चिश्ती के सम्मान में पंद्रह सौ इकहत्तर ईस्वी में फतेहपुर सीकरी की राजधानी बनाया। शेख सलीम चिश्ती का दरगाह फतेहपुर सीकरी में है। निजामुद्दीन औलिया में सुल्तान गयासुद्दीन तुगलक का संबंध अच्छा नहीं था। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी धातु को चाकू से काटा जा सकता है? सोडियम, तांबा, लोहा, अल्युमिनियम। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का ए नंबर ऑप्शन, सोडियम इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। सोडियम धातु को चाकू से काटा जा सकता है। सोडियम अत्यंत ही क्रियाशील तत्व होने के कारण यह मुक्त अवस्था में नहीं पाया जाता है। सोडियम धातु मुलायम होता है, अपेक्षित घनत्व 0.97 होता है। सोडियम का निष्कर्षण कास्टनर विधि द्वारा द्रवित सोडियम हाइड्रोक्साइड के विद्युत अपघटन से किया जाता है। डाउन विधि द्वारा भी पिघले हुए सोडियम क्लोराइड के विद्युत अपघटन से सोडियम धातु बड़े पैमाने पर प्राप्त की जाती है। सोडियम धातु अमोनियम के साथ प्रतिक्रिया कर लवण बनाता है और हाइड्रोजन गैस मुक्त होती है। लोहा का मुख्य अयस्क लाल हेमेटाइट है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। जब प्रकाश की एक किरण एक सघन माध्यम से विरल माध्यम में यात्रा करती है तो यह किस दिशा में मुड़ती है? अभिलंब की ओर तथा धीमी हो जाती है, अभिलंब से दूर तथा गति बढ़ती जाए, अभिलंब से दूर तथा धीमी हो जाती है, अभिलंब की ओर तथा गति बढ़ जाती है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का बी नंबर ऑप्शन, अभिलंब से दूर तथा गति बढ़ जाती है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। जब प्रकाश की एक किरण एक सघन माध्यम से विरल माध्यम में यात्रा करती है तो यह अभिलंब से दूर तथा गति बढ़ जाती है। जब प्रकाश की एक किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में यात्रा करती है तो अभिलंब से पास तथा इसकी गति घट जाती है। प्रकाश का विवर्तन इसके तरंग प्रकृति की पुष्टि करता है और लॉर्ड रेले के अनुसार प्रकाश का प्रकीर्णन उसकी तरंग दैर्ध्य पर निर्भर करता है। जिसकी तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होती है उसका प्रकीर्णन सबसे कम होता है। समुद्र का पानी भी प्रकीर्णन के कारण नीला दिखाई देता है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। भारतीय एथलीट नीरज चोपड़ा ने विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले प्रथम भारतीय विजेता बनकर इतिहास रचा। उनका खेल क्या था? लंबी कूद, गोला फेंक, भाला फेंक या चक्का फेंक? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का सी नंबर ऑप्शन, भाला फेंक। भाला फेंक में उन्होंने चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता था। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। ओजोन के एक अणु के कितने परमाणु होते हैं? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का बी नंबर ऑप्शन, तीन परमाणु होते हैं। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। ओजोन के एक अणु में तीन परमाणु होते हैं। ओजोन ऑक्सीजन का एक अपरूप है। यह जो है गाढ़े नीले रंग की गैस है। ओजोन अणु त्रिपरमाणुक होते हैं। ओजोन का अणुसूत्र ओ थ्री होता है और इसमें सही मछली की तरह गंध होती है और ओजोन गैस चांदी के चमक को काला कर देती है। ओजोन गैस ऑक्सीकारक और अवकारक दोनों गुण प्रदर्शित करता है। सीएफसी गैस ओजोन को सबसे अधिक क्षति पहुंचाता है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। जब किसी संकुचित स्लिंकी को छोड़ा जाता है तो स्थितिज ऊर्जा को किस ऊर्जा में परिवर्तित करती है? यांत्रिक ऊर्जा, उष्मीय ऊर्जा, रासायनिक ऊर्जा, गतिज ऊर्जा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का डी नंबर ऑप्शन, गतिज ऊर्जा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। जब किसी संकुचित स्लिंकी को छोड़ा जाता है तो स्थितिज ऊर्जा को गतिज ऊर्जा में परिवर्तित करती है। किसी वस्तु में उसकी अवस्था या स्थिति के कारण कार्य करने की क्षमता को स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। बाँध बनाकर जब पानी इकट्ठा किए जाते हैं तो स्थितिज ऊर्जा संचित है, लेकिन जब उस पानी को छोड़ा जाता है तो गतिज ऊर्जा हो जाता है। ऊर्जा का केवल एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरण होता है। संवेग दो गुना कर, करने पर गतिज ऊर्जा चार गुनी हो जाएगी। डायनमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण करता है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। भारत में ऋण समावेशन क्रेडिट इंक्लूज इंक्लूजन का विस्तार करने के लिए 2017 में किस प्रमुख बैंक ने उन्नति क्रेडिट कार्ड शुरू किया? SBI, ICICI bank, HDFC bank, Axis bank. इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो है दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का एसबीआई, जो कि हम लोग के ए नंबर ऑप्शन में है। ए नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। रियो ओलंपिक 2016 में भारत के लिए ध्वजवाहक कौन था? पीवी सिंधु, सैना नेहवाल, अभिनव बिंद्रा, साक्षी मलिक। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा C number option Abhinav Bindra. चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। किस प्रसिद्ध फिल्म अभिनेत्री और सेलिब्रिटी ने 2017 में PETA person of the year पुरस्कार जीता? दीपिका पादुकोण, अनुष्का शर्मा, आलिया भट्ट, प्रियंका चोपड़ा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा अनुष्का शर्मा, जो कि हम लोग के बी नंबर ऑप्शन में है, तो बी नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। डैश बहुविखंडन द्वारा उत्पन्न होता है, प्लेरेनिया, प्लाज्मोडियम, राइजोपस, खमीर। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हम लोग का ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा, प्लेनेरिया। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। प्लेनेरिया बहुविखंडन द्वारा उत्पन्न होता है। यह विश्व में बहुत सारे स्थानों पर पाया जाता है, जैसे नमकीन जल आदि भूमि में, आर्द्र भूमि में, पैरों पर। मलेरिया यह रोग प्लाज्मोडियम नामक परजीवी प्रोटोजोआ से होता है। प्लाज्मोडियम मादा एनोफिलीज एनोफिलीज मच्छर के शरीर से शरीर में आश्रय लेता है और जिस यह अपने डंक द्वारा मनुष्य के शरीर में पहुंचाकर उसे रुगान कर देता है। प्लेनेरिया जीव त्रिस्तरीय होता है, एक्टोडर्म, मीसोडर्म एवं एंडोडर्म का बना होता है। किण्वन की क्रिया द्वारा थाइल अल्कोहल तथा CO2 उत्पन्न होता है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और आगे के क्वेश्चंस को करते हैं। कम लागत वाली एयरलाइंस स्पाइस जेट के सह संयोजक, संस्थापक और मालिक भारतीय उद्यमी का नाम बताएं। Captain G R Gopinath, Ratan Tata, Vijay Mallya, Ajay Singh. इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का D number option Ajay Singh. चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। खाद्य पदार्थों का ऑक्सीकरण होने से रोकने के लिए निम्न में से किस गैस का उपयोग किया जाता है? नाइट्रोजन का, हाइड्रोजन का, ऑक्सीजन का, या क्लोरीन का। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा, मैं आप लोग को बताता हूँ, नाइट्रोजन का, जो कि हम लोग के ए नंबर ऑप्शन में है। ए नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाए। खाद्य पदार्थों को ऑक्सीकरण होने से रोकने के लिए नाइट्रोजन गैस का उपयोग किया जाता है। नाइट्रोजन प्रोटीन नामक जटिल कार्बनिक यौगिक में उपस्थित रहता है। यूरिया में नाइट्रोजन की मात्रा छियालीस परसेंट होता है। नाइट्रोजन का अणु द्विपरमाणविक एवं अधुध्रुवीय होता है। खाद्य पदार्थों के संरक्षण के लिए बेंजोइक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। कृत्रिम गर्भधारण के लिए बैल के बीर को द्रव नाइट्रोजन में रखा जाता है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। साइकिल की सवारी करते समय निकलने वाली ऊर्जा निम्न में से किसका रूप नहीं होता? गतिज ऊर्जा का, रासायनिक ऊर्जा का, उष्मीय ऊर्जा का, यांत्रिक ऊर्जा का। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का बी नंबर ऑप्शन, रासायनिक ऊर्जा का। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। साइकिल की सवारी करते समय निकलने वाली ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा के रूप में नहीं होता है। इंजन ऊष्मा ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है और डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। रासायनिक परिवर्तन वह परिवर्तन है जो पुनः अपने मूल अवस्था में नहीं आ सकता है। ऊर्जा का कभी क्षय नहीं होता, केवल उसका रूपांतरण होता है। कोयला के जलने से प्रकाश और ऊष्मा उत्पन्न होती है। तेलुगु फिल्म अभिनेत्री चिरंजीवी ने किस राजनीतिक दल की शुरुआत की थी जिसके बाद में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के साथ उन्होंने विलय कर दिया था? Andhra pride party, Navnirman party, Telugu Desam party, Praja Rajyam party. इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का D number option, Praja Rajyam party. चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक परजीवी के रूप में पौधों से पोषण प्राप्त करता है? मलेरिया का परजीवी, जूं, ब्रियोफाइलम, कस्क्यूटा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का डी नंबर ऑप्शन, कस्क्यूटा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। कस्क्यूटा एक परजीवी के रूप में पौधे में पोषण प्राप्त करता है। परजीवित पोषण में ए, इसमें एक जीव दूसरे जीव पर आश्रित रहता है तथा उसे हानि पहुंचाता है, जैसे कवक, जीवाणु, विषाणु आदि। सहजीविता इस प्रकार के संबंध में एक जीव को हानि अथवा लाभ नहीं होता है, जबकि दूसरे जीव लाभ में रहता है, जैसे अधिपादप, लियाना, राइजोबियम आदि। परब परभक्षण इस प्रकार के संबंध में एक जीव दूसरे जीव का पूरी तरह से भक्षण कर लेता है, जैसे जैफोगैस, आर्थोबोट्रस आदि। सहजीवन इसमें दोनों जीवों का परस्पर लाभकारी संबंध होता है, जैसे लाइकेन। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा फूल के केंद्र में मौजूद होता है? अंडप, बाएं दल, पुष्प कैंसर, पंखुड़ियों। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का ए नंबर ऑप्शन, अंडप। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अंडप फूल के केंद्रों में मौजूद होता है। पुष्प एक डंठल द्वारा तने से संबंध होता है। इस डंठल को वृंत या पेडिसेल कहते हैं। वृंत के सिरे पर स्थित चपेट भाग को पुष्पासन या थैलासन कहते हैं। पुष्प के चार मुख्य भाग होते हैं, बाह्य दलपुंज, दलपुंज, पुमंग, जायांग। पुंकेसर की पुष्प का वास्तविक नरभाग है। प्रत्येक पुंकेसर के तीन भाग फिलामेंट, एंथरेत और कनेक्टिव होता है।
ज्यांग पुष्प का वास्तविक मादा भाग है और वर्तिकाग्र वर्तिका का सबसे ऊपर का भाग होता है जो चिपचिपा होता है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। कल्पित विज्ञान पुस्तक एक्स्ट्रा टेरिस्ट्रियल डिलीवरी किस भारतीय लेखक द्वारा लिखी गई? नमिता गोखले, सुदीप्ता दास, सुमित बसु, अनुष ईरानी। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का B number option Sudipta Das. चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। व्यवस्थित वस्तुओं की वो प्रवृत्ति जो उसे स्थिर या समान गति से गतिमान रहने के लिए प्रवृत्त करता है क्या कहलाता है? जड़त्व, बल, ऊर्जा, संवेग। इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा जड़त्व, जो कि हम लोग के ए नंबर ऑप्शन में है। व्यवस्थित वस्तुओं की वो प्रकृति जो उसे स्थिर या समान गति से गतिमान रहने के लिए प्रवृत्त करता है जड़त्व कहलाता है। न्यूटन का प्रथम गति नियम से जड़त्व की परिभाषा मिलती है। जड़त्व के नियम को गैलीलियो का नियम भी कहते हैं। जड़त्व का उदाहरण कंबल को हाथ से पकड़कर ठंडे से डंडे से पीटने पर धूल के कण झरकर गिर पड़ते हैं। चलती हुई मोटर कार के अचानक रुकने पर उसमें बैठे यात्री आगे की ओर झुक जाते हैं। किसी वस्तु की कार्य करने की क्षमता को उस वस्तु की ऊर्जा कहते हैं। ऊर्जा एक अदिश राशि है। किसी वस्तु का द्रव्यमान तथा वेग के गुणनफल को उस वस्तु का संवेग कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन से क्षेत्र में पवन ऊर्जा के लिए उच्चतम क्षमता है? हिमालय पर्वत, गंगा के मैदान, पश्चिमी घाटा, पश्चिम घाट और आप लोग को दक्कन के पठार। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा पश्चिमी घाट, जो कि हम लोग के सी नंबर ऑप्शन में है। सी नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। पश्चिमी घाट क्षेत्रों में पवन ऊर्जा के लिए उच्चतम क्षमता है। पवन ऊर्जा स्वच्छ ऊर्जा का स्रोत है। पवन ऊर्जा के लिए बहु लिए विस्तृत खुला क्षेत्र महत्वपूर्ण कारक है। पवन ऊर्जा भारत के गुजरात, राजस्थान में अधिक उत्पादित होता है और भारत का पवन ऊर्जा में विश्व में चौथा स्थान है। भारत सरकार सबसे ध्यान अधिक ध्यान सौर ऊर्जा पर दे रही है। फ्रीडम ट्रेल एक 2.5 मीटर मील लंबा दर्रा है जो अमेरिकी क्रांति को बेहतर तरीके से दर्शाता है और आपको यह प्रसिद्ध और ऐतिहासिक मार्ग किस अमेरिकी शहर में मिलेगा? कनेक्टिकट, मेम्फिस, बोस्टन, डेनवर। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का सी नंबर ऑप्शन बोस्टन। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। फ्रीडम ट्रेल एक 2.5 मीटर मील लंबा दर्रा है जो अमेरिकी क्रांति को बेहतर तरीके से दर्शाता है। आपको यह प्रसिद्ध और ऐतिहासिक मार्ग बोस्टन शहर में मिलेगा। 16 दिसंबर 1773 को सैमुअल एडम्स के नेतृत्व में ब्रिटिश विरोध किया गया, जिसे बोस्टन का टी पार्टी कहा जाता है। अमेरिका स्वतंत्रता संग्राम जॉर्ज वाशिंगटन के नेतृत्व में लड़ा गया सत्रह सौ छिहत्तर से तिरासी ईस्वी में। ब्रिटिश सेना का प्रधान सेनापति इस युद्ध में लॉर्ड कॉर्नवालिस थे। पेरिस के संधि द्वारा अमेरिका को सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में स्वतंत्रता प्रदान किया गया। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। ओम के नियम के अनुसार यदि करंट I बढ़ता है और संभावित अंतर तो स्थिर रहता है तो प्रतिरोध कम हो जाता है, विभवांतर घट जाता है, प्रतिरोध अपरिवर्तित हो जाता, अपरिवर्तित रहता है और प्रतिरोध बढ़ता है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा प्रतिरोध कम हो जाता है, जो कि हम लोग के ए नंबर ऑप्शन में है। ए नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ओम के नियम के अनुसार यदि करंट बढ़ता है तो संभावित अंतर विभवांतर स्थिर रहता है तो प्रतिरोध कम हो जाता है। प्रतिरोध कम होने से विद्युत धारा अधिक प्रभावित होंगे, यदि प्रतिरोध अधिक होंगे तो विद्युत धारा कम प्रभावित होंगे। प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम है। एक आदर्श आमीटर का प्रतिरोध शून्य हो जाता है, एक आदर्श वोल्टमीटर का प्रतिरोध अनंत हो जाता है। यदि ध्वनि हवा में 333 मीटर सेकेंड मीटर पर सेकेंड की चाल से यात्रा करती है तो इस प्रकार एक सेकेंड में 333 मीटर की दू, की दूरी किसके द्वारा तय की जाती है? अशांति, स्रोत, कण, रिसीवर। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा अशांति, जो कि हम लोग के ए नंबर ऑप्शन में है। ए नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ध्वनि हवा में 333 मीटर पर सेकंड की चाल से यात्रा करती है। इस प्रकार एक सेकंड में 333 मीटर की दूरी अशांति द्वारा तय की जाती है। विभिन्न माध्यमों में ध्वनि की चाल भिन्न भिन्न होती है। किसी माध्यम में ध्वनि की चाल मुक्त माध्यम की प्रस्थता तथा घनत्व पर निर्भर करती है। प्रत्यास्थता और घनत्व ठोस में अधिक होता है, अतः गैस और द्रव की अपेक्षा ठोस में अधिक ध्वनि की चाल होगी। लोहे में ध्वनि की चाल इक्यावन सौ तीस मीटर पर सेकंड होती है। ध्वनि की चाल तथा तरंग दैर्ध्य के एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने पर बदल जाती है, लेकिन आवृत्ति नहीं बदलता है। हीलियम को छोड़कर सभी नोबेल गैस में बाहरी सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? चार, दस, छः, आठ। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का डी नंबर ऑप्शन एट इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। हीलियम को छोड़कर सभी नोबेल गैस में बाहरी सेल में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं। कक्षाओं सेल में, उपकक्षाओं सब सेल में इलेक्ट्रॉन के विवरण को परमाणु का इलेक्ट्रॉन विन्यास कहा जाता है। किसी भी परमाणु की बाह्यतम कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉन संयोजी इलेक्ट्रॉन कहलाता है। किसी भी परमाणु के भीतरी कक्षाओं में उपस्थित इलेक्ट्रॉन को कोर इलेक्ट्रॉन कहते हैं। फूलों वाले किस पौधे में पत्तियों के मार्जिन के दर्रों में कलिकाएं पैदा होती है? गुलाब का फूल, ब्रायोफाइलम, केला, ब्रायोफाइटा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का बी नंबर ऑप्शन ब्रायोफाइलम। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। फूलों वाला वाले ब्रायोफाइलम पौधे के पत्तियों के मार्जिन के दर्रे में कलियां पैदा होती है और बीजांड साधारणतः अंडाकार होते हैं। जिस स्थान पर बीजांड वृत्त लगा द्वारा लगा रहता है उस हिस्से को हम लोग हाइलम कहते हैं। पुष्प का अध्ययन एंथोलॉजी कहलाता है। पुष्प का मुख्य कार्य लिंगीय प्रजनन द्वारा फल तथा उसके अंदर बीज का निर्माण करना है। बीजांड के भीतर भ्रूण कोश रहता है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। रासायनिक गुणों में से मेंडलीफ के किन से तत्वों कौन से तत्वों द्वारा बनाए गए यौगिक पर ध्यान केंद्रित किया? हाइड्रोजन और सोडियम, कार्बन और हाइड्रोजन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, कार्बन और सोडियम। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का सी नंबर ऑप्शन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। रासायनिक गुणों में से छोड़ने, रासायनिक गुणों में से हाइड्रोजन ऑक्सीजन तत्वों द्वारा मेंडलीफ यौगिकों के निर्माण में पर मेंडलीफ ध्यान केंद्रित किया। मेंडलीफ के आवर्त सारणी में के आवर्त सारणी में आवर्त सारणी में हाइड्रोजन का स्थान विवादपूर्ण रहा है। इनके आवर्त सारणी में समस्थानिकों के लिए कोई स्थान नियत नहीं है। मेंडलीफ के आवर्त सारणी में धातु एवं अधातु तत्वों के बीच कोई स्पष्ट विभाजन रेखा नहीं है। मेंडलीफ के आवर्त सारणी में तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण उनके परमाणु भारों के आवर्त फलन होते हैं। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा निम्न में से किस संस्था की प्राप्त स्थापना की गई? विश्व भारती, ज्ञानतम विद्यालय, सेवा ग्राम विद्यालय, रविंद्र विद्यालय। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा विश्व भारती, जो कि हम लोग के ए नंबर ऑप्शन में है। रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा विश्व भारती की स्थापना किया गया। रविंद्रनाथ टैगोर और विश्व भारती की स्थापना कलकत्ता में किया। रविंद्रनाथ टैगोर ने स्वदेशी आंदोलन को का नेतृत्व किया। रविंद्रनाथ टैगोर को गीतांजलि गीतांजलि पुरस्कार के लिए उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में नोबेल पुरस्कार दिया गया। सेवाग्राम का संबंध महात्मा गांधी से है। रविंद्रनाथ टैगोर का संबंध विश्व मानवाद मानवतावाद से है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। रिक्त स्थान में सबसे उपयुक्त विकल्प भरें। ध्वनि के पिच इसके डैश पर निर्भर करती है, आवृत्ति, लय, आयाम, तरंग दैर्ध्य। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का ए नंबर ऑप्शन, आवृत्ति। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। ध्वनि की पिच आवृत्ति पर निर्भर करती है। पिच ध्वनि का वह लक्षण है जिसके कारण ध्वनि को मोटा या तीक्ष्ण कहा जाता है। जैसे जैसे ध्वनि की आवृत्ति बढ़ती है वैसे वैसे ध्वनि का त्वरित तत्व बढ़ जा, बढ़ता जाता है और ध्वनि तीक्ष्ण पतली होती जाती है। बच्चों को, महिलाओं को पतली आवाज का कारण पिच अधिक होना है। ध्वनि के पिच का ध्वनि की तीव्रता से कोई संबंध नहीं है। ध्वनि की गुणता अधिक स्वर पर निर्भर करती है। तीव्रता ध्वनि का वह लक्षण है जिससे ध्वनि धीमी, मंद अथवा तीव्र प्रबल सुनाई देती है। ध्वनि की तीव्रता आयाम के वर्ग के अनुक्रमानुपाती होती है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। डैश वास्तुकला में मुख्य रूप से चैत्य, विहार, स्तूप और स्तंभ होते हैं। हिंदू, मुगल, मौर्य, बौद्ध। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग का डी नंबर ऑप्शन, बौद्ध। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। बौद्ध वास्तुकला में मुख्य रूप से चैत्य, विहार, स्तूप और स्तंभ होते हैं। चैत्य बुद्ध धर्म की का पूजा गृह मंदिर है। कार्ले का चैत्य भारत में सबसे बड़ा चैत्य है। कार्ले का चैत्य महाराष्ट्र में है। गौतम बुद्ध के अवशेषों पर बना स्मारक स्तूप है। सांची का स्तूप सबसे बड़ा स्तूप है। सांची का स्तूप अशोक द्वारा बनवाया गया है। बिहार बौद्ध के शिक्षा का केंद्र को कहा जाता है। मठ जहाँ भिक्षु भिक्षुनी रहते हैं। दोस्तों आप लोग को वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को पूरा पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye. वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा अपने व्हाट्सएप एंड फेसबुक ग्रुप्स में और वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। चलिए ओके बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।